नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं pradhanmantriKisantractorYojana के बारे में। अगर आप छोटा किसान हैं, मान के चले आपके पास मात्र दो बीघा ज़मीन है, या आप बड़ा किसान हैं आपके पास दस बीघा बीस बीघा ज़मीन है, यानी कम ज़मीन जो है कि दो बीघा चलेगा और ज़्यादा से ज़्यादा जितना ज़मीन होना चाहिए। अगर आपके पास बीस बीघा ज़मीन है, पचास बीघा ज़मीन है, चालीस बीघा ज़मीन है, या आप ज़मींदार हैं, अगर आपके पास दस हेक्टेयर बीस हेक्टेयर ज़मीन है, अगर आपको खेती बाड़ी करने में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है तो उस सिचुएशन में आप pm kisan tractor yojana के तहत सबसे कम दर सब्सिडी पे आप नया ट्रैक्टर ले सकते हैं। अगर आप भारत के किसी भी राज्य के रहने वाले हैं, अगर आप बिहार के किसान हैं, यूपी के किसान हैं, mp के किसान हैं या कहीं के किसान हैं, भारत के अंतर्गत अट्ठाईस राज्य है, अट्ठाईसों राज्य में आप कहीं का किसान हैं, अगर आपको खेती बाड़ी करने में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है तो उस सिचुएशन में आप pm kisan tractor yojana के तहत आप नया ट्रैक्टर ले सकते हैं। इसमें हम आपको बताएंगे कि इसके लिए आप आवेदन कैसे कर सकते हैं और साथ ही में कौन-कौन सा दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगा और कौन-कौन लोग जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। पूरी प्रक्रिया आपको इस वीडियो में विस्तार पूर्वक बताने जा रहे हैं, तो इस वीडियो में आप बने रहें। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किसान ट्रैक्टर योजना का शुरुआत जो है दो हज़ार उन्नीस में किया गया था, यानी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था। इस योजना का मेन उद्देश्य था कि भारत के अंतर्गत जितने भी छोटा किसान है या बड़ा किसान है, अगर उनको कृषि के कार्य करने में किसी तरीक़ा से परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है तो उस सिचुएशन में pm kisan tractor yojana के तहत वह नया ट्रैक्टर ले सकते हैं, यानी आवेदन करके नया ट्रैक्टर ले सकते हैं। इसमें हम सबसे पहली बात करते हैं कि इसके लिए आप आवेदन कैसे कर सकते हैं। देखिए, pm kisan tractor yojana का आवेदन करने के लिए यहाँ पे दो तरीके से ऑनलाइन किया जाता है। एक है जो कि ऑफलाइन आवेदन है और एक है ऑनलाइन आवेदन है। दो तरीके से किया जाता है। बहुत सारे राज्य जो है उस राज्य में जो है कि अलग-अलग तरीके से आवेदन किया जाता है। कहीं जो है कि ऑनलाइन आवेदन किया जाता है तो कहीं ऑफलाइन आवेदन किया जाता है, यानी अलग-अलग राज्य में जो है कि अलग-अलग तरीके से आवेदन किया जा रहा है। देखिए, इसमें दूसरा चीज़ मेन पॉइंट है, उस पॉइंट पे हम बात करते हैं। इस योजना के तहत कौन-कौन पंजीकरण कर सकते हैं, इस योजना के तहत जो है कि कौन-कौन लोग जो है कि पंजीकरण कर सकते हैं और pm kisan tractor yojana के तहत जो है कि नया ट्रैक्टर ले सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए जो है कि, अ, pm kisan tractor yojana के तहत देश के सभी किसान आवेदन कर सकते हैं। देश के सभी किसान जो है कि आवेदन कर सकते हैं, चाहे तो वह छोटा किसान हो या बड़ा किसान हो, यानी उनके पास जो है कि भूमि होना चाहिए, वही सब जो है कि इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आप कहीं से दूसरे कहीं किसी तरीक़ा से अगर आप सब्सिडी लेकर के रखे हैं, अगर इस योजना का पहले से लाभ लेकर के आप रखे हैं, उसके बाद जो है कि सब्सिडी को अगर आप पूरा नहीं किए हैं तो उस सिचुएशन में जो है कि आप pm kisan tractor yojana के तहत आप नया ट्रैक्टर के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। अगर आप आवेदन भी कर दिए तो फिर आपको ट्रैक्टर नहीं दिया जाएगा। दूसरा चीज़ में हम बताते हैं, मेन पॉइंट आपको बताते हैं कि ट्रैक्टर योजना के तहत किसान को कितनी सब्सिडी मिलेगी। ये जो है कि मेन पॉइंट है कि कितनी सब्सिडी मिलेगा।
तो जो है कि केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई pradhanmantriKisantractor tractor subsidy yojana के तहत लाभार्थी किसानों को ट्रैक्टर खरीदने के लिए 20% से लेकर के 50% तक सब्सिडी दिया जाता है। देखिए हर हर स्टेट में जो है कि अलग-अलग तरीके से सब्सिडी दिया जाता है। कहीं जो है कि 20% दिया जाता है सब्सिडी, तो कहीं 50% दिया जाता है। बहुत सारे जो है कि जगह है वहाँ पे 90% जो है सब्सिडी दिया जा रहा है, तो कहीं पे जो है कि 80% सब्सिडी दिया जा रहा है। यानी ये जो ये चीज़ जो है कि आपके स्टेट पर निर्भर करेगा कि आप कौन स्टेट के रहने वाले हैं, वहाँ का स्टेट में जो है कि कितना परसेंट सब्सिडी सरकार के द्वारा दिया जा रहा है। तीसरा चीज़ इसमें हम बात करते हैं, देखिए इसमें हम तीसरा चीज़ इसमें हम बात करते हैं कि अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो कौन-कौन सा दस्तावेज की ज़रूरी पड़ेगा, यानी आपको डॉक्यूमेंट की ज़रूरी पड़ेगा। अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो फिर आपको ज़रूरत डॉक्यूमेंट की भी आपको ज़रूरी पड़ेगा, दस्तावेज की भी आपको ज़रूरी पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहला चीज़ इसमें दस्तावेज हो गया आधार कार्ड। आधार कार्ड जो है कि 99 नहीं कहीं 100% लोग के पास जो है कि आधार कार्ड होता है। पहचान पत्र, पहचान पत्र चलेगा, वोटर कार्ड ये सब भी जो है कि आपको चलेगा। ज़मीन के दस्तावेज, ये ज़मीन का दस्तावेज का मतलब होता है कि आपका ज़मीन का रसीद चाहिए, वही मेन दस्तावेज हो गया। उसके बाद पासपोर्ट साइज फ़ोटो चाहिए, यानी 3 गो आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो की भी ज़रूरी है। बैंक पासबुक का ज़रूरी है, जिस भी बैंक में आपका खाता है, चाहे तो पंजाब नेशनल बैंक हो, स्टेट बैंक हो, एच डी एफ सी हो, किसी में भी आपका जो है कि खाता है, अकाउंट है, तो उसका जो है कि पासबुक चाहिए, क्योंकि आपका अकाउंट पे जो है कि डायरेक्ट पैसा भेजा जाएगा। मोबाइल नंबर भी रहना बेहद ज़रूरी है। उसके बाद जो है कि पांचवा चीज़ इसमें हम आपको बताते हैं कि pradhanmantriKisantractorYojana के लिए आवेदन कब तक किया जा सकता है। देखिए इसके लिए आवेदन जो है कि 2023 में अभी जो है कि चालू है, बहुत सारे स्टेट में बंद कर दिया गया है, बहुत सारे स्टेट में चालू कर दिया गया है। तो जो है कि आप जा कर के आप अपने नज़दीकी जो है कि आपका जो कृषि सलाह जो होते हैं सलाहकार, उनसे जा कर के आप संपर्क कर सकते हो, वो बता देंगे कि अभी चालू है या नहीं है। बिहार में जो है कि अभी चालू है, बिहार के लिए हम कन्फर्म बता रहे हैं कि बिहार में जो है कि अभी जो है कि चालू है और जो है कि दिया जा रहा है, सब्सिडी जो है कि दिया जा रहा है। अदर स्टेट के लिए जो है कि आप पता कर सकते हैं कि आपका जो है कि चालू है या बंद कर दिया गया है। अभी इस योजना के लिए आवेदन स्वीकार किया जा रहा है या नहीं जा, जा रहा, वो अपना आप पता कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है कि बेहद आसान तरीके से जो है कि आप pm kisan subsidy yojana के तहत जो है कि आप जो है कि आवेदन कर सकते हैं और नया ट्रैक्टर के जो है कि आप ले सकते हैं। तो I hope, मुझे विश्वास है कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह का से आप pm kisan tractor yojana के तहत जो है कि आवेदन कर करके आप नया ट्रैक्टर ले सकते हैं। अगर आप किसान भाइयों इस चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय।